कोरोना काल में सोज़तिया परिवार ने बढ़ाए मदद के लिए हाथ दाक्तर आरेम सोज़तिया फाउंडेशन भानपुरा द्वारा गरोठ भानपुरा शेत्र को लगभग आठ लाग रुपे की हाई टेक एम्बूलेंस की गई दान कोरोना काल के इस कठिन दोर में जरतमंदों की मरत के लिए स्वर्गी डाक्तर आरेम सोज़तिया फाउंडेशन डटे हुए हैं इसी श्रंकला में सोज़तिया फाउंडेशन के अध्यक्ष आनन्द सोज़तिया के नेटर्ट में करोठ भानपुरा शेत्र को आक्सिजन युक्त आठ लाग की हाई टेक एम्बूलेंस निशुल को प्रदान की गई है सोज़तिया परिवार पिछले कई वर्षों से मानव सेवा गरीबों की सेवा में तक पर है पिछले कोरोना काल में लाखो रुपे का राशन शेत्र में निश्वात रूप से विच्रित किया गया साथ ही फार्मेजिक कैंपस को कोविड सेंटर बनाने के लिए प्रशासन शासन को सोफ दिया गया है वहीं अभी ASOS IYC जो की इस संकर की घड़ी में कोविड मरीजों के लिए मरदकार साबित हो रही है ASOS IYC को एक लाख ग्यारा हरदार की राशी प्रदान की गई है जाक्कर केसी मेता के होस्पिटल हेतू 2,5,000 रुपे निस्वार्ट रुप से प्रदान किये गए है इसी प्रकार आज शासकी चिकसाले गरोट में भी एम्मूले स्वाहन भेट किया गया इस अउसर पर प्लाग कांगरेस अध्यक्ष कच्रूडाल मगर ललीच चंडेल आदी उपस्थित थे कि तरफ से निशुल कर दी गई है जिसमें बरिजों से वही शुल को असुना नहीं जाएगा इसमें डिजल पेट्रोल से लेकर ट्रावर की सारी ववस्ता निशुल करती गई है अध्यक्ष के खेट थे अध्यक्ष के शाथ इसमें ड्रावर कंडेक्टर लुगें जिसमें ब्रावर कंडेक्टर के गई पिपिपिपिपिशओ और संसकार दर्शन प्योरो संबात दाता राकेश वाला के रिपो कर दो